इस्राइल हमास युद के बीच गाज़ा के भीतर से हमास की सेन निशाखा अलकासिम ब्रिगेड और अलकुस ब्रिगेड लगातार आईड़ेफ के ठिकानों पर ताबढ़ तोड हमले कर रही है हाला कि इस्राइली सेना भी गाजा में हमास के उपर जवाबी हमले कर रही है लेकिन हमास जितनी ताकत से IDF के उपर हमले कर रहा है उसके आगे इस्राइली सेना के हमले थोड़े कमजोर साबित हो रहे है दरसल अलब हमास ने उत्री गाजा में बेथ हंनून में इसराइली सैनिकों के वाहनों और सैनिकों पर हमला किया है इसी दोरान हमास के लडाकों की नेजरी मैक्सिस में भिड़न्थ भी हुई है इस भिड़ान को लेकर अलकासिम ब्रिगेड ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें बेधन्नून पर अलियासीन 105 गोले दागने की बात कही गई है और इस वीडियो के अलावा हमास ने पीम नितन यहू का एक पोस्टर भी जारी किया है जिसमें नितन यहू के पीछे कैद में एक इनसान की परच्छाई नजर आ रही है और इस पोस्टर को लेकर हमास ने कहा है कि नितन यहू के राजनितिक हितों की वज़ा से आपके बेटे अभी भी कैद में है लेकिन इन हमलों के बीच अलकुज ब्रिगेड ने भी इस बात की पुष्टी कर दी है कि उसने नेजरीम एक्सिस में इसराइली सेना के कमांड और कंट्रोल सेंटर पर मोटार गोलों से हमला किया है अलकुज ब्रिगेड ने इसका एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें इसराइली सेनिकों पर हमला होता हुआ दिख रहा है हाला कि IDF ने दो सेनिकों की मौत की पुष्टी करते हुए कहा है कि रविवार को मध्य गाजा पट्टी में दो रिजर्व सेनिकों की मौत इसराइली रक्षा बलो द्वारा की गई प्रारंभित जांच में पाया गया कि इन दोनों की मौत तथा कतित मैत्री पून गोली बारी के कारण हुई थी मंगलवार को जारी जांच के अनुसार 28 वर्षी है इदोव अवीव मास्टर सार्जेंट येफ्ता ब्रिगेट की 9232 वी बटालियन के जो एक टैंक से गोलाबारी की चपेट में आ गए थे लेकिन इन हमलों के बीच सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि गाजा में इतना विद्ध्वन्स होने के बावजूद हमास के पास IDF पर हमले की ताकत कहां से आ रही है तो आपको बता दे कि गाजा एक सुरंगों के जाल पर बना हुआ है और इन ही सुरंगों से IDF को हत्यार और गोला बारूद की सप्लाई हो रही है और इन हत्यारों के बल पर हमास इसराइल के कई बड़े युद्धक तैंकों ओर सैन्ने वाहनों पर हमले कर रहा है झाल झाल